चाइब आपको बता रहा हूँ कि ऐसे कुछ उपाय जिसे आपकी जिन्दगी बन सकती है सफल इसे चोटे सी एक बात जिसकी वजह से रुटीन की जो आपकी दिन चरिया उस में आप सफलता पा सकते हैं जो मेरे पास रूटीन में मेरे मित्र आते हैं जो मेरे क्लाइंट आते हैं मेरे सिश्य आते हैं जो मेरे पास बैठते हैं और मैं उनको बोलता हूँ नराएं जी पैर पे पैर रखके नहीं बैठना ऐसे क्रोस करके नहीं बैठना पीछे की तरफ हात लोग करके ऐसे लोग करके नहीं बैठना, यह पैर पे पैर रखके क्रौस करके नहीं बैठना So many times मैं सब लोगों को बोलता हूं और कमर सीधी, एकदम Relax मुद्रा में जैसे ही आप पैर पे पैर रखते हैं बहुत सारे सादू महात्माओं को देखीगा, बहुत सारे सक्सस लोगों को देखीगा, बहुत बड़ी बड़ी जो बिजनस की मिटिंग होती है वहाँ पे देखीगा पैर पे पैर रखके बैठना वैसे भी एथिक्स के खिलाफ है आप किसी के पास जा रहे हैं और आप उन्हें अपना पैर पैर रखके बैठ गए तो आपकी वो मिटिंग सक्सस नहीं होगी, आपका एक एटिट्यूड आपका जलकेगा, एक आपकी नेगिटिव परसनल्टी में एक पॉइंट जलकेगा तो कहीं ने कहीं आपको यह हाथ पैर बांद के बैठना, यह लौक करके बैठना, एनरजी फ्लो को रोकना है अजमा के देखिएगा 10 मिटिंग ऐसे कीजिएगा जो आपने पैर पे पैर रखके करी हो हात बांदगे की हो हात एकदम लॉक करके करी हो किसी भी प्रकार की एनर्जी को डिस्टब करके करी हो तो वो मिटिंग देखिएगा जिसमें जो मैं बता रहा हूँ इस तरीके से बैठके देखेगा यकीन मानियेगा नराइन जी आपकी वो मिटिंग जो है सत्परतिशत कामियाब होगी इस बात के बहुत ज़्यादा चांसे हैं बाकी तो प्रबू इच्छा यहां पर सोच भी निर्भर करती है कि आपकी सोच सामने वाड़े व्यक्ति के लिए कही ने कही अच्छी है आप accept कर लो कि या आदमी अच्छा है मुझ मेरे साथ अच्छा रहेगा किसी के साथ चाहे चोरो मेरे साथ यह सहुकार बन के रहेगा उस से भी आप उस व्यक्ति की सोच चेंज कर सकते हैं और आप अपने कारिये में सफलता पा सकते हैं यह बहुत बड़ा उपाई है नराय जी मितरो, आप मुझे सबस्क्राइब कर सकते हैं यूटुब चैनल पे, फेस्बुक पे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं टॉक पर बाकि सब शोशल मीडिया में मुझे नारान आचारिय चंडिगण के नाम से मुझे सर्च कर सकते हैं नमोनराएंजी नमोनराएंजी नमोनाएंजी